हे वाट्स आप पीपल क्या हाल चाल है मेरा नाम है विनब और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 3 अंड राइट फाइटिंग गेम्स के बारे में जो काफी कमाल है और आपको जरूर पसंद आएंगे तो फिर चलो ना यार राइट पे कब चलोगे बताता ह इन गेम्स के बारे में ओके तो जो हमारा सबसे पहला गेम है वो है Marvel Contest of Champions इस गेम में करना क्या होता है कि आपको Marvel Universe के सब्सक्राइब करना पड़ता है जैसे एक्जामपल के तौर पे Iron Man, Hulk, Wolverine, Storm, Star Lord, Deadpool, Spider-Man, etc, etc, etc और एक strongest Alliance को create करना होता है और उसके बाद अपने Alliance के metal को check करना होता है जब आप Alliance Wars में वर्ल्ड के दूसरे Alliance से fight करते हैं तब तो गेम काफी अच्छा है गेम की graphics भी काफी अच्छी है अगर आप इस गेम को खेलना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप महुंस इंस्टॉल कर सकते हैं तो जो हमारा next game है वो है WWE में हम इस game में आपको WWE के सारे players मिलते हैं इस game में आपको story mode से start करना होगा और हर episode जीतने के बाद आप championship belt तक पहुंचते हैं और इतना ही नहीं हर match में आपको experience point मिलता है जो कि आपके further progress के काम आता है और हर victory के बाद आपको कुछ keys मिलते हैं जो कि आपके loot case को खुलने में मदद करेगा जिससे आपको नई superstars और reward मिलेंगे और जैसे ही आप ज्यादा XP लेके level 3 complete करते हैं तो आप versus mode को unlock कर सकते हैं और जैसे ही आप level 4 complete करते हैं तो आप WWE universal championship और RAW और smackdown को live खेल सकते हैं और एक pro tip आपको देता हूँ कि आपको हमेशा अपने अपनेंट के energy bar को देखना होगा क्योंकि अगर उसका energy bar ज्यादा हुआ तो वो आपके reversal को totally reverse कर सकता है मतलब आपकी पूरी तरह से band बढ़ा सकता है मतलब on the whole game काफी कमाल का है तो या जो भी WWE के fan हो एक बार जोरू इस game को खेलना और मुझे बताना कैसा लगा यह game ठीक ओके तो जो हमाया third and last game है इस वीडियो का वो है injustice god among us यह game सायद आप लोगों में से बहुतों ने खेला होगा लेकिन जिन्होंने नहीं खेला है उन्हें मैं बता दू कि यह game DC Comics के fictional universe पे based है यह जो game है वो 2.5D environment में sit है और जो characters, models और जो background है वो 3 dimensional graphics में sit है और यह game खेलने मे में काफी धासू है और इस game का जो sequel है injustice 2 वो अतना अच्छा मुझे लगाने और इसकी rating भी काफी कम है Google Play Store पे as compared to this game तो यार game काफी कमाल है तो यह थी हमारी top 3 fighting games तो बताओ यार कैसी लगी यह वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी तो ठोको like comment करो और बताओ कौन सी गे और प्लीज यार सुनो ना चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं और नहीं exciting वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care